Cartoon video बनाकर पैसा कमाना चाहते हैं। कहने में तो आसान है दोस्तों, लेकिन इसे सीखना बहुत ही डिफिकल्ट है। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको बिल्कुल कुछ भी परेशानी नहीं होने वाली है। अगर आप कार्टून वीडियोस आईपीएल के या फिर फनी टाइप के, किसी भी टाइप के, किसी भी सेलिब्रिटी के या फिर बड़े यूट्यूबर के फनी वीडियोस बनाकर आप यूट्यूब चैनल से पैसा कमाना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं कैसे वीडियो एडिट होती है, तो आज की वीडियो स्किप मत करना। आपको यहां पर एक चैनल दिखाना चाहूंगा दोस्तों, Tech Kill. इन भाई के चैनल का नाम है Tech Kill. आपको इनके चैनल को जाके तुरंत सब्सक्राइब करना है। यहां पर स्क्रीनशॉट शेयर कर रहा हूं क्योंकि इन भाई ने एक ऐसा वीडियो बनाया है, फुल ट्यूटोरियल बनाया है, मुझे बहुत अच्छा लगा दोस्तों इनका चैनल और इनका ये वीडियो मैं काफी इंप्रेस हुआ क्योंकि इन्होंने पूरे सही तरीके से आपको बताया है कि कैसे आप काइनमास्टर से एडिट करके, कैसे इस ऐप का यूज करके, कौन सी ऐप है, कैसे आप फनी टाइप के कार्टून वीडियोस बनाकर यूट्यूब चैनल से पैसे कमा सकते हैं। मैंने आपको पहले बताया था, प्रूफ भी दिखाया था कि कैसे पैसा कमा रहे हैं भाई, डेली के सौ सौ डॉलर बन रहे हैं। तो आप भी अगर एडिट करना चाहते हैं तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखना, गौर से देखना और इन भाई के चैनल को Tech Kill आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, भाई के चैनल को जाकर सपोर्ट जरूर करना, सब्सक्राइब करना, क्योंकि अगर इनके वीडियो से आपको सीखने को मिलता है तो प्लीज Tech Kill इन भाई के चैनल को एक बार जरूर सपोर्ट कर देना, इनकी भी मदद हो जाएगी क्योंकि ये आपकी मदद कर रहे हैं, आपको सिखा रहे हैं कैसे सीखना है, कैसे कार्टून वीडियो बनाना है, तो आपका भी फर्ज बनता है इनको फुल सपोर्ट करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप पूरा ट्यूटोरियल देखिए कि कैसे कार्टून वीडियो एडिट किए जाते हैं, step by step full tutorial है। अगर आप एक बार ये वीडियो देख लिया ना तो कभी जिंदगी में आपको दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप इसी से सब कुछ कर सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो इस वीडियो बनाने के लिए आपको तीन एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी। सबसे पहले पिक्सल लैब एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी, उसके बाद आपको काइन मास्टर एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी, उसके बाद मग लाइफ एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी। ये तीनों एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हो बिल्कुल फ्री। तो मैं यहाँ पर आप सभी को अपने मोबाइल स्क्रीन पे ले चलता हूं और वहां पर आप सभी को समझाता हूं कि ऐसी वीडियो आपको कैसी बनानी है। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं कि मैं आप सभी को इतनी अच्छी इंफॉर्मेशन देता हूं तो प्लीज आपसे एक हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को स्किप करके मत देखना। अगर आप स्किप करके देखोगे तो आपको कुछ भी समझ नहीं आने वाला। पूरा शुरू से एंड तक देखना, तभी आपको अच्छे से समझ आएगा और आप एक ऐसा चैनल बना के 100% एक महीने में अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो करके पैसा कमा सकते हो। वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना, बिना स्किप करे दोस्तों। तो चलिए मैं आप सभी को अपनी मोबाइल स्क्रीन पे ले चलता हूं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको उन वीडियोस को बनाने के लिए क्रिकेटर की इमेजेस चाहिएगी। अब क्रिकेटर की इमेजेस कैसे डाउनलोड करनी है पहले भी मैंने अपनी बहुत सारी वीडियोस में आपको बता रखा है, अभी भी आप सभी को बता देता हूं। जैसे कि आपको विराट कोहली की इमेजेस चाहिए तो यहाँ पर आपको गूगल क्रोम में लिख देना है विराट कोहली इमेजेस, तो आपके सामने बहुत सारी इमेजेस आ जाएगी। तो वहां से आप क्रिकेट की इमेज डाउनलोड कर सकते हो गूगल क्रोम से।
आप किसी भी क्रिकेटर की इमेजेस लेना चाहते हो उसका नाम वहां पर डाल देना और उसके लास्ट में लिख देना इमेजेस, तो आपको उसी क्रिकेटर की इमेजेस मिल जाएगी और उनको डाउनलोड कर लेना। जैसे आप क्रिकेटर की इमेजेस डाउनलोड कर लोगे, गूगल क्रोम में आपको लिखना है बिजी रिमूवर। बिजी रिमूवर लिख कर आपको सर्च वाले बटन पे क्लिक करना और नीचे आपको एक वेबसाइट आ जाएगी रिमूव इमेज बैकग्राउंड, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे इसके बाद इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आपको अपलोड इमेज। अपलोड इमेज पे जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। जो भी क्रिकेटर की इमेजेस आपने डाउनलोड करी वो क्रिकेटर की इमेजेस आपके सामने इस तरह से आ जाएगी। अब जो भी क्रिकेटर की इमेजेस आपने ली उसको आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके ऊपर राइट की साइड डन का ऑप्शन मिलेगा, डन बटन पे क्लिक कर देना है। आपकी इमेज अपलोड हो जाएगी और आपकी इमेजेस की बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगी। इस तरह से देख सकते हो, ये देख सकते हो इसकी पीछे की जो बैकग्राउंड थी वो बिल्कुल रिमूव हो चुकी है। अब यहाँ पर राइट साइड में डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और आपकी ये इमेज डाउनलोड हो जाएगी। इसी तरह से जितने भी क्रिकेटर की इमेजेस आप लगाओगे इसी तरह से आपको उनकी बैकग्राउंड रिमूव कर लेनी है, जैसे मैंने आप सभी को वीडियो में बताया। अब आपका फर्स्ट, फर्स्ट बिल्कुल स्टेप कंप्लीट हो गया कि बैकग्राउंड रिमूव कैसे करनी है क्रिकेटर की। अब ये कंप्लीट हो गया। अब आपको सेकंड स्टेप पे लेके चलता हूं कि आपको कैसे लगानी है। अब दोस्तों सेकंड स्टेप आपका आता है पिक्सा लैब। पिक्सा लैब एप्लीकेशन में आपको सेकंड स्टेप कंप्लीट करना है। पिक्सा लैब एप्लीकेशन आपके फ़ोन में नहीं है तो प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर लेना। जैसे ही डाउनलोड करोगे एप्लीकेशन को ओपन करोगे इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब सबसे पहले आपको लिखा आएगा न्यू टेक्स्ट, इसका आपको डिलीट कर देना। ऊपर की तरफ डिलीट का ऑप्शन मिलेगा, डिलीट हो गया। अब हमें इसको इमेज साइज देना है। थ्री डॉट मिलेगी राइट साइड में, इस पर आपको क्लिक करना, इमेज साइज पे जाना और यहाँ पर आपको इसका यूट्यूब थंबनेल का साइज़ इसको दे देना है इस तरह से। अब आप सभी को वीडियो बनाने के लिए एक बैकग्राउंड की ज़रूरत पड़ेगी। गूगल क्रोम से डाउनलोड कर लेना। मैंने जैसे कि एक बैकग्राउंड डाउनलोड कर रखी है वो मैं लेके आता हूँ। प्लस निशान पे क्लिक करूँगा, फ्रॉम गैलरी में जाऊँगा, यहाँ पर मेरी जो गैलरी ओपन हो जाएगी। जो भी बैकग्राउंड मैंने डाउनलोड कर रखी है उस पर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पर इसको पकड़ के इस तरह से इसका पूरा साइज़ कर दूंगा। इस तरह से आप सभी देख सकते हो, इस तरह से मैं पूरा साइज़ कर दूंगा। ये बैकग्राउंड्स आपको गूगल क्रोम में मिल जाएगी, आप वहां पर सर्च कर लेना। इस तरह की फ़नी फ़नी बैकग्राउंड्स आपको डाउनलोड करनी है अपनी वीडियो के हिसाब से कि आपको अपनी वीडियो के हिसाब से कौन सी बैकग्राउंड लेनी है। मैंने अपनी वीडियो के हिसाब से ये बैकग्राउंड ली, मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। आपको अपनी हिसाब से, अपनी वीडियो के हिसाब से बैकग्राउंड लेनी है कि कहाँ पर आपको इमेजेस लगानी है। अब मेरी बैकग्राउंड आ गई। अब मेरे को इसको लॉक कर देना है ताकि ये बार बार ना हिले। आपको बॉक्स का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर इसको लॉक कर देना, अब ये बार बार नहीं हिलेगी। अब मेरे को इनके फेस के ऊपर जो है क्रिकेटर की इमेजेस लगानी है, तो यहाँ पर प्लस वाले निशान पे क्लिक करना, फ्रॉम गैलरी में जाना। फ्रॉम गैलरी में जैसे जाओगे तो यहाँ पर आप जो भी आपने बैकग्राउंड रिमूव की थी वो क्रिकेट की इमेजेस आ जाएगी।
इस पे आपको दबा देना और आपकी इमेज आ जाएगी। यहाँ पर टिक मार्क के पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर करना क्या है, या आपको यहाँ पर इसका फेस फेस चाहिए। अब राइट साइड में आपको काफ़ी सारे टूल देखने को मिलेंगे नीचे की तरफ, तो आपको थर्ड वाले टूल पे ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा इरेजर। इरेजर पे जैसे क्लिक करोगे तो आपको नीचे का सारा जो है इरेज कर देना इस तरह से। सिर्फ आपको फेस फेस की जो है रखनी है। इस तरह से आपको फेस फेस की रख देनी है और टिक मार्क पे क्लिक कर देना और इसको इस हिसाब से सेलेक्ट कर देना। वहाँ पर देख सकते हो इस तरह से आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देना। एक आपका फेस लग गया। अब आपको सेकंड फेस यहाँ पर लगाना है। फिर से प्लस निशान पे क्लिक करना, फ्रॉम गैलरी में जाना, आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी और जो सेकंड क्रिकेटर की आपने बैकग्राउंड रिमूव की वो सेलेक्ट कर लेना और इसका भी जो है नीचे से ये सारा इरेज कर देना। यहाँ पर थर्ड वाले टूल पे आना और इरेजर वाले ऑप्शन पे आपको आना है और इसकी भी जो है इस तरह से सारी रिमूव कर देनी है। सिर्फ फेस फेस रखना आपको। देख सकते हो इस तरह से, और टिक मार्क पे क्लिक कर लेना यहाँ पर और आपकी इसकी भी जो है बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगी। मैं जल्दी जल्दी मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, आप बिल्कुल अच्छे से करना। ये देख सकते हो इस तरह से लग गई दोनों क्रिकेटर की फेस। अब आपका ये कंप्लीट हो गया। इस तरह से आपको फेसेस लगा लेने हैं अपने हिसाब से अच्छे से। मैं आपको जल्दी जल्दी में दिखा रहा हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना बने। अब ये बन गया। अब आपको इसको इंपोर्ट कर लेना है। थ्री डॉट पे जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट इमेज का ऑप्शन मिलेगा। इसको आपको एक्सपोर्ट कर लेना है हाई क्वालिटी में। कस्टम वाले पे क्लिक करके वेरी हाई करके सेव टू गैलरी कर लेना। आपका ये सेव टू गैलरी हो जाएगा। अब दोस्तों आपका सेकंड स्टेप भी कंप्लीट हो गया कि आपको कैसे जो है इमेजेस लगानी है फेस की। अब आपको मग एप्लीकेशन जो है डाउनलोड कर लेनी है प्ले स्टोर से जाके, जैसे मैंने डाउनलोड कर रखी है। जैसे आप डाउनलोड करके एप्लीकेशन को ओपन करोगे इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आपको राइट साइड में एक कैमरा का ऑप्शन मिलेगा, नीचे आपको फोटो देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर कैमरा रोल पे आपको क्लिक करना है। जैसे कैमरा रोल पे क्लिक करोगे नीचे एल्बम का ऑप्शन मिलेगा, मतलब कि गैलरी का। इस पे आपको क्लिक करना है और आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। इस तरह से यहाँ पर आप सभी देख सकते हो। अब आप यहाँ पर ऑल फोटोज़ में जाना, जो आपने पिक्सल लैब में पिक्सल लैब में फ़ोटो बनाई थी वो आपकी गैलरी में ओपन हो जाएगी। इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप सिलेक्ट कर लोगे इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। नीचे की तरफ आपको काफ़ी सारे जो है ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है। सबसे लास्ट वाला बम वाला जो ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक कर लेना। जैसे क्लिक करोगे देख सकते हो इनके फेसेस इस तरह से बोलने लग गए हैं। तो इस तरह से आपको कर लेना मग लाइफ एप्लीकेशन में। अब आप जैसे ये कर लोगे, अब आपको इसको सेव करना है। ऊपर की तरफ आपको शेयर वाला ऑप्शन मिलेगा। शेयर वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करोगे वीडियो लूप पे आपको क्लिक करना है। वीडियो लूप पे क्लिक करोगे आपकी एक वीडियोस बन जाएगी। अब आपका थर्ड स्टेप भी कंप्लीट हो गया कि आपको कैसे करनी है, थर्ड स्टेप भी आपका कंप्लीट हो गया। अब आपका जो है फोर्थ स्टेप आता है। दोस्तों आपके तीन स्टेप बिल्कुल कंप्लीट हो चुके हैं। अब आपको फोर्थ स्टेप कैसे करना है वो आपका काइन मास्टर में होगा। अब काइन मास्टर एप्लीकेशन आपके मोबाइल में नहीं है तो प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर लेना और इंस्टॉल कर लेना। जैसे इंस्टॉल कर लोगे इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपको जैसे एप्लीकेशन ओपन करोगे यहाँ क्रिएट न्यू वाले ऑप्शन पे आपको आना है। सबसे पहले ऑप्शन पे सेलेक्ट करना है और यहाँ पर नेक्स्ट बटन मिलेगा, नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करोगे इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपको मीडिया वाले ऑप्शन पे आना है। मीडिया वाले ऑप्शन पे जैसे आओगे आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर जो भी आपने मग लाइफ से वीडियो बनाई थी, मग लाइफ के नाम से आ जाएगा फोल्डर। इस पे आपको क्लिक करना और इस वीडियोस को ले लेना और बैक कर देना। आपकी वीडियोस यहाँ पर आ जाएगी इस तरह से। अब मैं प्ले करके दिखाता हूँ, देख सकते हो इस तरह से आ जाएगी। अब आपको विराट कोहली के नीचे एक वॉइस ओवर करनी है। सबसे पहले विराट कोहली का जो है रोल आएगा तो आपको फनी मोमेंट्स वही नीचे वॉइस ओवर करनी है। वॉइस ओवर कैसे करनी है, यहाँ पर रिकॉर्ड। अब सबसे पहले आपको विराट कोहली का रोल चाहिए। अभी तो ये दोनों बोल रहे हैं। अब आपको सबसे पहले विराट कोहली का रोल चाहिए, वो कैसे करना है बिल्कुल ध्यान से समझना। यहाँ पर लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, मीडिया वाले ऑप्शन में आना और जो आपने पिक्सल लैब में फ़ोटो बनाई थी वो फ़ोटो यहाँ पर लेके आनी है इस तरह से, और इसको पकड़ के इस तरह से पूरा जो है यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना इस तरह से। अब आपको विराट कोहली का रोल चाहिए सबसे पहले, तो यहाँ पर थोड़ा सा आगे करना इस तरह से और नीचे वाली इमेज को दबा देना, इस पर क्लिक कर देना। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको कैंची वाला ऑप्शन मिलेगा और स्प्लिट इसको कर देना। अब यहाँ पर बिल्कुल ध्यान से समझना कि पहला रोल आपको कैसे बुलवाना है। यहाँ पर आपको ये जो कट की इमेज आपने इस पर आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको क्रॉपिंग करना है। क्रॉपिंग जैसे करोगे यहाँ पर कोने में देखना है जो है वाइट कलर का बन जाएगा और इसको पकड़ के आपको इस तरह से यहाँ पर, यहाँ इस तरह से आपको सिलेक्ट कर देना। अब यहाँ पर देख सकते हो टिक मार्क क्लिक करोगे इस तरह से आपका जो है विराट कोहली बोलेगा। सेकंड आपका रुक जाएगा, विराट कोहली बोलेगा, इस तरह से देख सकते हो। अब आपको इसको बुलवाना है, विराट कोहली का रोल खत्म हो गया, आपने वॉइस ओवर कर दिया। अब इसको सेकंड वाले क्रिकेटर को बुलवाना है। तो जैसे आपको सेकंड वाले का करना है, सेकंड वाले को बुलवाना है, तो इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्रॉपिंग वाले ऑप्शन पे आ जाना है और इस तरह से आपका वो वाइट वाइट का बन जाएगा और इसको भी इसको पकड़ के इस तरह से यहाँ पर, यहाँ पर इस तरह से जो है सिलेक्ट कर देना है।
अब आपका सेकंड बोलेगा, मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले इसका रोल स्टार्ट हुआ, उसका बंद हुआ तो इसका स्टार्ट हो गया। इस तरह से आपको सिलेक्ट कर लेना। इसी तरह से आपको अगर पाँच मिनट की वीडियो बनानी है तो उसको पूरा क्लिक पकड़ के इसको खींच देना इस तरह से। इसको वीडियो को ऐसे ऐसे सिलेक्ट कर लेना और पाँच मिनट की आपकी वीडियो बन जाएगी। जो भी आपको फनी मोमेंट्स बोलने हैं, नीचे वॉइस ओवर करना भी मैंने आप सभी को बता दिया। तो इस तरह से आप ऐसी वीडियोस बना सकते हो और इन वीडियोस को बना के अच्छा खासा जो है यूट्यूब से पैसा कमा सकते हो। अब नीचे आपको मग लाइफ का जो है एक लोगो देखने को मिलेगा। अब इस लोगो को कैसे छुपाना है, यहाँ पर आप अपने चैनल का लोगो लगा सकते हो। कोई भी चैनल का लोगो कैसे लगा सकते हो, लेयर वाले ऑप्शन पर जाओगे, यहाँ पर टेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, कुछ भी लिख सकते हो। जैसे मैं Tech Kill लिखूंगा, अपने चैनल का लोगो यहाँ पर लगा दूंगा इस तरह से, और नीचे इसकी तरफ कुछ भी बैकग्राउंड दे दूंगा। बैकग्राउंड कैसे देनी है, यहाँ पर आप सभी को बैकग्राउंड कलर मिलेगा और यहाँ पर जो भी कलर की आप बैकग्राउंड देना चाहते हो वो यहाँ पर दे सकते हो और आपका ये लोगो भी जो है छिप जाएगा, आपका लोगो भी पीछे नहीं दिखेगा कि किस एप्लीकेशन से आपने ये बनाई है। तो इस तरह से आप उसका लोगो भी छुपा सकते हो। इस तरह से आप ये वीडियो बना सकते हो। मैंने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आपको समझाया आज की वीडियो में। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी एक लाइक जरूर कर देना दोस्तों।
दोस्तों मैंने अपनी वीडियो में आप सभी को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप समझाया है कि आपको ऐसी वीडियो कैसे बनानी है। तो यहाँ पर आप सभी को बिल्कुल अच्छे से समझ भी आया होगा और आपने सीखने को भी बहुत कुछ मिला होगा। मैं आप सभी के लिए इतनी मेहनत करता हूँ यार, मेहनत करता हूँ तो एक वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरह से इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत दोस्तों।